सवाल है, स्वप्न की स्मृति बनती है, वह उसका प्रमाण है, किंतु स्वप्न की स्मृति के अभाव को ही हम सुषुप्ति समझ लेते हैं। वास्तव में सुषुप्ति होती भी है या नहीं, इसका क्या सबूत है?
ये महत्वपूर्ण सवाल है समझने जैसा। वास्तव में हमारे नींद से जब हम जागरण में आते हैं उस समय एक ट्रांजिशनल फेज है। सबकॉन्शियस माइंड से कॉन्शियस माइंड में आ रहे हैं, तो जो अंतिम स्वप्न चल रहा है उसका टेल पार्ट, उसकी पूंछ, हाथी तो निकल गया, पूंछ बाकी है, वो पूंछ रह जाती है, सिर्फ वही कॉन्शियस माइंड तक आती है। पूरा सपना हमें कभी याद नहीं रहता। आखिरी हिस्सा जब अचेतन से सचेतन में आ रहे हैं, बहुत लोग अगर सुसुप्ति में से जागृति में आए तो उनको वह भी याद नहीं रहेगा, क्योंकि भीतर कोई सपना नहीं चल रहा था। सुसुप्ति का मतलब है ड्रीमलेस स्लीप। तब वो कहेंगे कि आज हमने कोई सपना नहीं देखा। यह सच नहीं है, सपने चल रहे थे अलग फेज में, दूसरे फेज में, अलग समय में। अभी जब वो जागे उस समय सुसुप्ति से जागे। तो हमारे भीतर अगर हम आठ घंटे सोते हैं तो लगभग छह घंटे सपने चलते हैं और दो घंटे की सुसुप्ति होती है। ये दो घंटे इकट्ठे नहीं होते, टुकड़ों टुकड़ों में, कभी दस मिनट, कभी पंद्रह मिनट, कभी पाँच मिनट, ऐसे पाँच छह टुकड़े होते हैं, लगभग दो घंटे। इसके प्रमाण, इसके सबूत बाहर से भी पता लगाए जा सकते हैं। बिना किसी साइंटिफिक इंस्ट्रूमेंट के अगर आप किसी को ऑब्जर्व करें सोते हुए, आप पाएंगे बंद पलकों के भीतर भी उसके आई बाल के मूवमेंट को देखा जा सकता है। मेडिकल भाषा में इसको बोलते हैं rapid eye movement, R E M sleep. जब वो सपने देख रहा है तो उसकी आंखों की पुतलियां वैसी ही गति करती हैं जिस प्रकार आप टेलीविजन देख रहे हैं या बाहर का अन्य कोई दृश्य देख रहे हैं, तो पुतली बार-बार इस तरफ उस तरफ जाएगी। जब सुसुप्ति होती है यानी स्वप्न बंद हो जाते हैं, उस समय N R E M, non rapid eye movement sleep घटित होती है। तो बिना किसी वैज्ञानिक उपकरण के भी यह जांच पड़ताल की जा सकती है कि कोई व्यक्ति सो रहा है गहरी नींद में या सपने देख रहा है, और कंफर्म करने के लिए आप उसे तुरंत जगा सकते हैं। यदि आपने उस समय उठाया जब आर ई एम स्लीप चल रही थी तो वो कहेगा कि मैं सपना देख रहा था, और जब N R E M sleep है तब वो कहेगा नहीं, कोई सपना नहीं था, सपना मैंने देखा ही नहीं।
तो सबसे पहले इस बात को समझें, जो स्मृति है वो कॉन्शियस माइंड ही बनाता है। तो आखिरी हिस्सा नींद का जो था उसकी स्मृति रहेगी, पूरी नींद की स्मृति नहीं हो सकती। उस समय तो हम अचेत थे, स्मृति मेमोरी बनेगी कैसे? यदि इसी चीज को और साइंटिफिक उपकरणों से पकड़ना है तो इलेक्ट्रोएंसेफेलोग्राम होता है, ईईजी, इसके लिए स्लीप स्टडी की जाती है। रात को लेबोरेटरी में सुलाकर वहां पर ईईजी लगातार चलता रहता है और उसमें अलग-अलग प्रकार की वेव्स बनती हैं। मैं विस्तार में नहीं जाऊंगा, आप गूगल से, इंटरनेट से खोज सकते हैं। अलग-अलग प्रकार की वेव्स बनती हैं। जब सपना चल रहा है तब अलग ढंग की तरंगें बनती हैं, जब सपना बंद हो गया है उस समय अलग ढंग की तरंगें बनती हैं, जब जागरण घटित होता है तो अलग ढंग की तरंगें बनती हैं। तो इसको वैज्ञानिक उपकरणों से भी जाना जा सकता है कि सुसुप्ति होती है, उसका प्रमाण है। हमें कभी-कभी पता चलता है कि सपना नहीं चल रहा था, लेकिन यह भी सुसुप्ति के आखिरी कुछ सेकंड्स का ज्ञान होता है बस। तो आप इसको प्रयोग करके दूसरों के ऊपर देख सकते हैं। आरईएम स्लीप के दौरान अथवा एनआरईएम फेज के दौरान उनको उठा दीजिए और उनसे पूछिए क्या चल रहा था, तो क्लियर हो जाएगा कि सुसुप्ति भी होती है। और आप चाहें तो अपनी स्वयं की स्लीप स्टडी करा सकते हैं, कहीं भी किसी भी महानगर में हो जाएगी, किसी ब्रेन स्पेशलिस्ट न्यूरोलॉजिस्ट के पास। उससे आपको तरंगें देख के पता लग जाएगा ग्राफ में कि कब आप जाग रहे थे, कब सो रहे थे, कब सपना देख रहे थे।